नमस्कार, आप देख रहे हैं Asia News India, मैं हूं कीर्ति सिंह। झारखंड में अब दुष्कर्म और महिलाओं को प्रताड़ित करने जैसे मामले लगातार सामने आ रहे हैं। इसके बावजूद अभी तक झारखंड सरकार द्वारा इस मुद्दे पर कुछ अहम और खास फैसले नहीं लिए गए हैं। लगातार देखा जा रहा है कि झारखंड के विभिन्न जिलों में आए दिन महिलाओं को प्रताड़ित किए जाते हैं और कई महिला और खासकर नाबालिग बच्चियों के साथ दुष्कर्म के मामले सामने आते जा रहे हैं। इसके बावजूद सरकार ना तो इस पर कोई कार्रवाई करती है और ना ही कुछ खास इसे लेकर अभियान चलाया जाता है। अगर हाल ही की बात करें तो 13 मार्च को झारखंड के गुमला के बिसुनपुर क्षेत्र में एक नाबालिग बच्ची के साथ 10 लोगों ने बारी-बारी से मिलकर दुष्कर्म किया। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि यह जो बच्ची थी, छोटी सी बच्ची, वो बिशुनपुर के चिरोडी गांव की थी और 8वीं कक्षा की छात्रा थी, जिसकी वर्ष केवल 13 वर्ष की उम्र थी। और बताया जा रहा है कि यह बच्ची शादी में सम्मिलित होने के लिए दूसरे गांव जा रही थी और इसी बीच 10 लड़के आए और उसके साथ उन्होंने ज़बरदस्ती किया, बारी-बारी से दुष्कर्म किया। हालांकि सभी आरोपी पकड़े गए हैं और, और बता दें कि इन 10 आरोपितों में से 8 आरोपी नाबालिग हैं। ऐसे ही में अब रांची की मेयर डॉक्टर Asha Lakda भी इस मामले को लेकर चिरोडी पहुंची और वहां पर उन्होंने जो नाबालिग बच्ची है उससे मुलाकात की और साथ ही साथ उन्होंने यह इस मामले को शर्मनाक बताया है। मेयर Asha Lakda का कहना है कि जिस तरह से झारखंड में सरकार को बने हुए 2 साल हो गए हैं और इन 2 वर्षों में अगर दुष्कर्म की संख्या की बात करें तो लगातार आंकड़ों में वृद्धि देखी जा रही है। हर दिन ऐसे कोई ना कोई मामले सामने आ रहे हैं जहां महिलाओं के साथ जोर जबरदस्ती हो रहा है, उन्हें उत्पीड़ित किया जा रहा है और उनके साथ दुष्कर्म किया जा रहा है। लेकिन सरकार इस पर कुछ फैसले नहीं ले रही है, इसलिए अब राजनीतिक में भी ये मुद्दा उछलकर सामने आ रहा है। और जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी की नेता और मेयर Asha Lakda इस पूरे मामले की जांच के लिए वहां पहुंची और उन्होंने जितने भी नाबालिग के परिवार वाले थे उनसे मुलाकात की और उन्होंने सरकार से मांग किया है कि उचित मुआवजे जो नाबालिग है, पीड़िता है, उसके परिवार वालों को दी जाए। साथ ही साथ उन्होंने सरकार से मांग किया है कि अब जो बच्ची है उसकी किसी अच्छे विद्यालय में नामांकन कर दी जाए और साथ ही साथ उसकी पूरी पढ़ाई के खर्चा भी सरकार को उठानी चाहिए। मेयर Asha Lakda ने यह आरोप लगाया है कि सरकार की तरफ जब सरकार को इस बात की जानकारी मिली, सूबे के मुख्यमंत्री को इस पूरी घटना की जानकारी मिली, तो मुख्यमंत्री जी उस पीड़िता के परिवार वालों से मिलने तक नहीं पहुंचे, केवल उनके पास मुआवजे के कुछ राशि पहुंचा दिया गया और इस मामले पर कुछ खास कदम भी नहीं उठाए जा रहे हैं। और ऐसे ही नगर निगम की मेयर होने के नाते Asha Lakda ने एक पूरा लिस्ट जारी किया है, पूरे आंकड़ों का एक सूची तैयार किया है, जिसमें उन्होंने बताया है कि इन दो सालों में झारखंड में दुष्कर्म के मामलों में कितनी वृद्धि हुई है और किस तरह से महिलाओं के साथ गलत हो रहा है, उनके साथ प्रताड़ना उन्हें झेलनी पड़ रही है और सरकार ने इन मुद्दों पर क्या कुछ खास काम किए हैं, इसकी भी सूची मेयर Asha लकड़ा ने तैयार किया है। और इसी के माध्यम से उन्होंने एक प्रेस वार्ता भी रखी थी, जिसमें उन्होंने मीडिया कर्मियों से भी बात की और बताया कि राज्य में किन सुधारों में आ, सुधारों की आवश्यकता है और खासकर बच्चों के साथ जिस तरह के मामले हो रहे हैं, अगर अपने ही राज्य में महिलाएं सुरक्षित, खुद को सुरक्षित नहीं महसूस कर रही है तो ऐसे में मुख्यमंत्री इसके पूरे तरीके से जिम्मेदार है, इसलिए मुख्यमंत्री को इस पर खास कदम उठाने चाहिए। हालांकि अभी तक सरकार की तरफ से इस पर कोई बयान जारी नहीं हुए हैं, मुख्यमंत्री की तरफ से भी किसी तरह की प्रतिक्रिया अभी तक दिखाई नहीं दिए हैं। आगे देखना होगा कि इस पर मुख्यमंत्री जी का क्या कुछ फैसला होता है और क्या कुछ निर्णय लेते हैं। तब तक के लिए देखते रहे Asia News India, Ranchi.